हेलो एवरीवन, मैं chef Mini, the Indian Aroma kitchen जो आपका अपना चैनल है उसमें आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज हम ये बहुत मोस्ट रिक्वेस्टेड रेसिपी बनाने जा रहे हैं, pindi chole, वो भी बिना लहसुन और प्याज के। तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ये जो बेल आइकन है इसे दबा दीजिए और यहाँ ऑल आ गया इसे दबा दें तो आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। Thank you. चलिए तो हाँ, यहाँ हम Chole भिगा लेते हैं। और यहाँ मैंने काबुली Chole लिए हैं वाइट वाले, एक कप, जो कि वेट के हिसाब से 236 ग्राम है। और जब ये उबल जाते हैं तो अबाउट 700 ग्राम हो जाते हैं। तो इसे दो तीन बार बहुत अच्छे पानी से हम धो लेंगे और धोने के बाद हम इसे क्या करेंगे, पाँच से छः घंटे के लिए भिगा के रख देंगे, जो कि बहुत ज़रूरी है। और यहाँ जो पानी आप डालें ना, तो इतना पानी डालिए कि आपके Chole जब फूलें तो वो अच्छे से पानी को पी लें, मतलब कि आप थोड़ा ज़्यादा पानी डालिए। और देखिए छः घंटे के लिए मैंने इसको भिगा दिया था और आप देख सकते हैं कि अब हमारे Chole जो हैं वो बहुत अच्छे से फूल गए हैं। तो बस अब हम इसको उबालने की तैयारी कर लेते हैं। तो हम इनको एक कुकर के अंदर डाल देंगे सारे छोलों को। तो छोलों के अंदर अब काफ़ी पानी डाल देंगे हम, इतना पानी डालेंगे कि छोलों से डेढ़ से दो इंच ये ऊंचा रहे। और बस उसके अंदर थोड़े से मसाले डालेंगे और फिर हम इसको प्रेशर देंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें कितना पानी इसके अंदर चाहिए। अभी उंगली डालकर आप देखिए, आपकी ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। बस इतना पानी होना चाहिए, इससे ज़्यादा आप पानी मत रखिए। अब हम इसके अंदर थोड़े से मसाले डाल देते हैं। जैसे मैंने इसके अंदर नमक डाला है, अपने स्वाद के अनुसार से आप एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल सकते हैं इसके अंदर। और फिर हम इसके अंदर डाल देंगे दो से तीन तेज पत्ते। और उसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी जो मोटी इलायची होती है ना, वो डाल दूँगी। उबलते वक्त डाल दें तो टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। फिर इसके अंदर हम चार से छः जो लौंग होती है ना, वो डाल देंगे। और लौंग डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे छोटा सा एक पीस दालचीनी का। ये देखिए ज़्यादा मत डालिए, उसका फ्लेवर बहुत स्ट्रांग होता है, तो बस थोड़ी सी आप डाल दीजिए। और उसके बाद अगर आपके पास हो तो आप काली मिर्च के भी दो से तीन चार दाने डाल सकते हैं। और ये जो अब आपने देखा ना, ये मेरे पास आंवला पाउडर था, ये बहुत ज़रूरी है कलर के लिए, तो मैंने वो डाल दिया है एक चम्मच। और तीन से चार पैकेट मैंने इसके अंदर क्या किया है, चाय की पत्ती के डाले। अगर आंवला का पाउडर आपके पास ना हो, खाली आंवला सूखा हुआ हो आपके पास, तो आप वो भी एक टुकड़ा इसके अंदर डाल सकते हैं। और अब मैंने जो इसमें डाला है ना, वो डाला है baking soda. ये डालना बहुत ज़रूरी है अगर आपको परफेक्ट टेस्ट चाहिए, वही वाला। और यहाँ मैंने कुकर को प्रेशर लगाया, जब दो विसल आई तो उसको 20 मिनट के लिए हल्का कर दिया और गैस ऑफ कर दी। और बाद में देखिए कितने बढ़िया Chole बन गए।
और ये सारा मसाला जो हमारे घर में अवेलेबल है वही की इंग्रेडिएंट है हमारे पिंडी amritsari chole बनने के। और ये देखिए, ये इसमें धनिया पाउडर है, इसमें ज़ीरा है, क्रश धनिया आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये मैंने लिया है। और उसके बाद इसके अंदर हमारे पास काला नमक है जो हम इसमें डाल देंगे। काले नमक से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये मेरे पास अजवाइन है, ये किचन किंग मसाला है मेरे पास, इसमें थोड़ी सी मैंने दालचीनी का यूज़ किया है। ये काली मिर्च का पाउडर है मेरे पास और ये हल्दी है। यहाँ आप देख सकते हैं वाइट सॉल्ट है, वो भी मैंने यूज़ किया है। यहाँ अनारदाना है, अनारदाना और धनिया पाउडर आप इक्वल क्वांटिटी में लीजिए, ये एक इसका टिप है। कसूरी मेथी है और ये ज़ीरा पाउडर है। और ये है मेरे पास कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और ये है हींग। हींग बहुत ज़रूरी है क्योंकि Chole तासीर में बादी होते हैं तो हींग उसको मारती है, तो वो डालिए। और साथ में हम यहाँ सोंठ पाउडर का भी यूज़ करते हैं, बट आजकल गर्म बहुत है तो मैंने इसे अवॉइड कर दिया है। अगर आप चाहें तो वन फोर टी स्पून के करीब आप सोंठ पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। और देखिए ये बहुत झटपट बनने वाली रेसिपी है आपकी, तो बस लास्ट तक इसको देखिए। यहाँ Chole मैंने एक पैन के अंदर ट्रांसफ़र कर दिए थे और देखिए कलर भी कितना अच्छा आया है और Chole परफेक्ट गल गए हैं। यहाँ हम डाल देंगे इसके अंदर ज़ीरा पाउडर। अब हम तड़के की तैयारी कर रहे हैं, सारे मसाले डालेंगे बिना पकाए, है ना कमाल की चीज़। और ऊपर से हमने डाल दिया इसमें अनारदाना। अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर अजवाइन। अजवाइन को हमेशा हथेलियों से मसल के डालें तो उसके फ्लेवर्स बहुत एनहेंस हो जाते हैं। और ये हम डाल रहे हैं यहाँ पर क्रश धनिया, तो हल्का सा मोटा मोटा धनिया करके आप मिक्सी में पल्स करके डालें। और कसूरी मेथी, कसूरी मेथी को ना हल्का सा ब्रॉयल कर लीजिए तो उससे फ्लेवर्स बड़े अच्छे आ जाते हैं। और उसको चूरा करके थोड़ा सा मसल के डालें और फैला कर डालें। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सारे मसाले हम फैला कर डालें। अब ये आ गई है हमारी हल्दी और यहाँ मैंने डाल दिया काला नमक। नमक हमेशा टेस्ट करके ही डालें। आ, और उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसके अंदर ज़ीरा, जो साबुत ज़ीरा होता है वो डाल दिया है। और यहाँ मैंने किचन किंग मसाला डाला है, ऑप्शनल है, आप चाहें तो हल्के से गरम मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब आ गया हमारा धनिया। धनिया हमेशा जब भी छोलों पर डालें ना, बिल्कुल टॉप के ऊपर डालें क्योंकि इसको पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और यहाँ मैं डाल रही हूँ कश्मीरी मिर्च पाउडर। ये मुझे पहले डालना चाहिए था पर मैं भूल गई, इसलिए मैंने अब डाला है। पर आप हमेशा धनिया टॉप पर रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अब थोड़ा सा अपने धनिया को स, अपने छोलों को सजा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं जिंजर जूलियंस डाल दूँगी इसके अंदर। और उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्ची। हरी मिर्ची श्रद्धा के अनुसार आप जितनी चाहें बीच में से स्लिट करके डाल सकते हैं, पर चार से पाँच ज़रूर डाल दें। टॉप पर डालने से क्या होता है कि फ्लेवर्स उसके अच्छे से आते हैं तेल के साथ जब हम इसको तड़का देंगे।
और मैं अगर आप चाहें ना तो आप एक आलू को भी उबाल लें और उसको काट के और फ्राई करके इस स्टेज के ऊपर टॉप पर रख सकते हैं। फिर तड़का जब हम डालेंगे तो उसके साथ वो मिल जाएगा और बहुत अच्छा लगेगा। चलिए तो हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। चलिए तो तड़के की तैयारी करते हैं। पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल डालिए और उसके बाद असली घी डालिए। असली घी इसका की Ingredients है, पर ऑयल मैंने इसलिए डाला है, अदरवाइज़ घी जो है बहुत जल्दी जलने लगता है। अगर आप असली घी में नहीं बनाना चाहते तो आप इसको डालडा घी में भी बना सकते हैं, या चाहें अगर वीगन ऑप्शन चाहते हैं तो ऑयल के अंदर भी इसका तड़का दे सकते हैं। बहुत कमाल के ये बनने वाले हैं आपके Chole. और देखिए इसको इस हद तक आप गर्म कर लीजिए कि इस तेल के अंदर धुआं निकलने लगे। और जैसे ही आपके घी या तेल के अंदर धुआं निकलने लगे, आप इसको मसालों के ऊपर डाल दीजिए। आप देख सकते हैं कि कितना इसमें धुआं निकल रहा है। और इसी तेज़ ऑयल के अंदर जो उबला हुआ ऑयल या घी है, इसके अंदर जब मसाले पकते हैं तो उनका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। तो ये एक टिप है जो आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है अगर आपको परफेक्ट इसी टेस्ट के Chole चाहिए तो। और बस दस मिनट के लिए आप इसको ढक दीजिए और जब खोल कर देखेंगे तो देखिए कितने बढ़िया Chole हैं। अब हम इसको चला लेंगे कि आपका तड़का जो है सब मसाले जो हैं छोलों के अंदर बहुत अच्छे से मिल जाएं। और जब ये मिल जाएंगे तो फिर हम इसकी सर्विंग करेंगे और इतने कमाल के ये Chole बनेंगे ना कि आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि आपने इसको बिना प्याज और लहसुन के बनाए हैं। बहुत ही सात्विक, आप किसी भी पूजा के अंदर इसको बना सकते हैं, आप इसको किसी भी पार्टी में बना सकते हैं और झटपट बनने वाली रेसिपी है। इवन वर्किंग लोगों के लिए इतनी इजी रेसिपी है ना ये कि मैं आपको क्या बताऊँ। सिर्फ Chole उबालिए, सारे मसाले घर में अवेलेबल हैं, उनको तड़का लगाइए और आपके Chole बनके तैयार हो गए हैं। मतलब मैं कहूँगी सिर्फ Chole उबलने के बाद फाइव मिनट रेसिपी है जिसको आप झटपट बना सकते हैं। और देखिए कितने बढ़िया आपके Chole बने, रंगत इतनी बढ़िया, और मेरा किचन ऐसे महक रहा है ना इस वक्त कि मैं आपको बता नहीं सकती। और बस अब हम इसको थोड़ा सा धनिया डाल देते हैं, इसकी अंदर थोड़े से जिंजर जूलियंस हम इसके अंदर अभी डाल देंगे और फिर हम इसके अंदर डालेंगे मिर्ची। ये देखिए जिंजर जूलियंस आप जितने डालें बहुत अच्छे लगते हैं। जिंजर का फ्लेवर तो छोलों के साथ वैसे ही बहुत बढ़िया आता है। हरी मिर्ची ऊपर से डला डाल दी है मैंने, थोड़ा सा इसको सजा दिया है। अब ये Chole आपके बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार हैं। चाहे आप भटूरों के साथ खाइए इसे, चाहे चावल के साथ चाहे खाइए, चाहे कुलचे के साथ खाइए और चाहे ऐसे ही खाइए। तो आपके लाजवाब Chole बनके सिर्फ पाँच मिनट में बिना लहसुन अदरक के या पिंडी Chole आप कहते हैं बनके तैयार हैं। और मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसे बने हमारे Chole. आप रिएक्शन से देख सकते हैं मेरे कि मैं क्या बोल रही हूँ। तो चलिए, अगर रेसिपी पसंद आ गई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रेसिपी को फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपके Chole कैसे।